ये फिल्मों बनाने का एक दौर भारतिय फिल्म इंडस्ट्री में चल परा है जहां पर डिरेक्टर और प्रोडूसर अपने फिल्मों को जादा से जादा बजट में बनाना चाहते हैं इसी सिलसिले में एक फिल्म जिसका बजट तकरीवन 400 करोर है और इस फिल्म का पहले नाम रखा गया RC-15 फिर नाम रखा गया CR-V-50 तो आपके दिमाग में ये कोताहुल चल रहा होगा कि ये क्या नाम है एक्चुली जब फिल्म लॉंच किया गया उस समय डिरेक्टर प्रोडूसर ने फिल्म का टाइटल डिसाइड नहीं कर पाये थे इसलिए पहले हीरो राम नाम पर RC-15 रखा गया और उसके बाद SR-V-50 रखा गया तो ये फिल्म है संकर की पहली तेलगो फिल्म के क्यों संकर इससे पहले तमिल फिल्मों को डिरेक्ट कर रहे थे तो संकर की ये पहली तेलगो फिल्म है तो उमीद करता हूँ कि आप लोग इस फिल्म का टाइटल जा चुके होंगे और मैं आज की फिल्म के बारे में बात करने वाला हूँ ये आप समझ चुके होंगे आपसे गुजारिस है कि वीडियो के लास्ट तक बने रहे हैं जहां पर मैं आपको इंट्रेस्टिंग इंफोर्मीशन प्रवाइड करूंगा जो आपके लिए बहुत ही न को फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं और ये एक एक्षन परधान फिल्म होगी तो आए चले हम जाने इस फिल्म से जुरे हुए कुछ रोचक तत्थे तो ये फिल्म दस जन्वरी दोहजार पचीस को रिलीज हो रहा है और इस फिल्म में रामचरन तेजा एक आईस ऑफिसर के जो एक एक्षन फिल्म होगा जैसा कि संकर के फिल्मों में होता है कि जो हीरो है वो सुसाइटी के बुराईयों से फाइट करता है करप्शन से फाइट करता है चाहे वो फिल्म हमसे है मुकाबला हो जेंटलमेन हो या इंडियन हो या फिर सीवा जी हो ऐसे कोई फिल्म देख जाता है कि संकर का फिल्मों का जो हीरो है सुसाइटी में समाज में छुपे हुए बुराई से लराई करता है वहाँ पर जो करप्शन है उससे फाइट करता तो ये फिल्म भी उसी सिरीज का एक और अनुखा अनुभव होगा जहां पर रामचरन तेजा आईस ऑफिसर के संकर के फिल्मों का म्यूजिक एयर रहमान देते हैं लेकिन इस बार एयर रहमान ने नहीं दिया जो मेरे लिए या संकर और एयर रहमान के फैन कलब के लिए सौकिंग नीज है तो उम्मीद करते हैं कि ये फिल्मों का जो म्यूजिक है उच्छा हो लेकिन एयर रहमान के ले तो दिन राज्यों हमेशा बहुत ही बरे लेवल पर लेविस फिल्म बनाते हैं और जब उनका साथ संकर जैसे डारेक्टर का हो तो अने वाली है इस फिल्म में एक्ट्रेस है कायरा अडवानी, कायरा अडवानी और रेडी तेलगू फिल्मों में डिबूट कर चुकी है वो भ तो उम्मीद है कि गेमचेंजर रामचरन तेचा और कायरा आडवानी के लिए ब्लॉकबस्टर सावित होगी यह बजट स्टार्ट हुआ था 200 में लेकिन यह चलते चलते 400 करोड तक हो गया क्योंकि संकर अपने एक्षिंस स्रिक्विंस को और सौंग के स्रिक्विंस को बहुत ह अलग तरीके से फिल्म आते हैं जहां पर कॉस्टिक बर जाती है एक समय तो ऐसा हो गया था जब डारेक्टर और प्रोडुसर के बिच में काफी जहरप हो गई थी फिल्म का सुटिंग बंद हो चुका था तो लोगों को लग रहा था कि एक बहुत ही मास्टर पिस फिल्म को हम लोग मिस करने वाले हैं लेकिन लास्ट में ये फिल्म रिलीज हो रही है और 10 जनवरी को हमारे और आपके सामने आने वाली है जो सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट में आपके सामने रखने वाला था वो क्या है इस फिल्म में राम चनन तेजा का दबल धमा का आने वाला वैसे तो राम चरण तेजा ने बहुत बार फिल्मों में double role किया, लेकिन इस फिल्म में थोरा सा different double role होगा, क्योंकि यहां पर इनका जो double role है father और son का है, इसी तरीके से संकर भी अपने कुछ फिल्मों में actor को लेकर double role का बना चुके हैं, जैसे वो film हो हिंदुस्तानी जिसमें कमल हसन को फादर और सन का रोल दिया गया था, उसी तरीके से रोबोट जहाँ पर रजनी गान्द का डबल रोल था, तो ये जो डबल रोल का कॉंसेप्ट है, सोसाइटी से करफशन का फाइटिंग का जो कॉंसेप्ट है और रामतरन्ज तेजा जो एक एक्षन एक्टर है और उसके साथ मास इंटर्टीनर संकर का तरका लगे तो उम्मीद करते हैं कि एक जवर्दस फिल्म आने वाली है और इससे रिलेटिड कोई भी और इन्फोमिशन मिलेगा तो मैं आपके साथ सेर करूँगा आपके पास कोई इन्फोमिशन है तो आप हमारे साथ सेर करें ताकि मैं उसको वीडियो में कन्वर्ट कर सकूँ और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जब तक क लिए दोस्तो थैंक्च्यू